ध्यान देने योग्य ज़रूरी बातें अपना कीमती समय निकालकर ज़रूर पढ़ें। नंबर एक, घर से नेगेटिव एनर्जी को दूर भगाने के लिए, घर में सकारात्मक ऊर्जा को बनाए रखने के लिए कभी भी कमरे में चीज़ें इधर उधर फैली नहीं होनी चाहिए। घर में बेकार और टूटी फूटी चीज़ों के होने से नकारात्मक ऊर्जा आती है। नंबर दो, घर का मेन गेट साफ सुथरा होना चाहिए, इससे घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है। नंबर तीन, तुलसी का सेवन करने से मलेरिया नहीं होता है। नंबर चार, नहाने के बाद कान के पीछे तेल लगाने से दिमाग तेज़ होता है। नंबर पाँच, पानी पीने के बाद झुकना नहीं चाहिए, इससे सर की नसों में पानी चला जाता है। नंबर छः, दूध और केले का सेवन करने से शरीर में ताकत आती है और कमज़ोरी दूर हो जाती है। नंबर सात, हफ्ते में एक बार नारियल का पानी ज़रूर पिएं, इससे रंग गोरा होता है। नंबर आठ, जो लोग आलू ज़्यादा खाते हैं उसे मोटापे की बीमारी हो जाती है। नंबर नौ, चाय के साथ हल्दी खाने से इंसान की मौत भी हो जाती है। नंबर दस, गुड़ खाने से खून साफ रहता है। रोज़ाना खाना खाने के बाद गुड़ खाने से पेट ठंडा रहता है और गैस भी नहीं बनती है। नंबर ग्यारह, सलाद में बंद गोभी के पत्ते को चबाकर खाने से पेशाब खुलकर आता है। नंबर बारह, कीकर या बबूल की गोंद को सर्दियों में खाने से शरीर को अंदर से गर्म रखा जा सकता है। नंबर तेरह, जो औरतें सुबह जल्दी उठकर नहा लेती हैं उनकी स्किन ग्लो करती है और वे बीमारियों से भी दूर रहती हैं, इसलिए हमें सुबह जल्दी नहाना चाहिए। नंबर चौदह, अगर आपके हाथ हर समय ठंडे रहते हों तो आप में खून की कमी हो सकती है। नंबर पंद्रह, कानों में मैल जमा होने पर खुजली होने लगती है, जिसे दूर करने के लिए रात को सोते समय दो तीन बूंदें सरसों के तेल की डालें। ऐसा करने से सुबह तक कान में जमा हुआ मैल बाहर आ जाएगा। नंबर सोलह, घर में कपड़े गरम कंबल को अलमारी में ज़्यादा समय तक रखने पर कपड़ों में बदबू आने लगती है। इसके लिए कपड़ों के साथ खाली बॉटल परफ्यूम की रख दें। इससे जब भी आप कपड़ों को निकालेंगे तो अच्छी खुशबू आएगी। नंबर सत्रह, जो औरतें नहाने के पानी में नींबू और नमक डालकर नहाती हैं उन्हें जल्दी से स्किन की प्रॉब्लम नहीं होती है और उनकी स्किन नरम और मुलायम बनी रहती है। नंबर अट्ठारह, दिन में दो बार मुंह में पानी भरकर आंखों को ठंडे पानी से धोना चाहिए, इससे आंखों को बहुत फ़ायदा मिलता है। नंबर उन्नीस, पेट की गैस दूर करने के लिए पुदीने का पानी पीने से गैस खत्म हो जाती है। नंबर बीस, धूप में निकलने की वजह से चेहरे का रंग सांवला पड़ गया हो तो अंगूर का रस चेहरे पर लगाने से चेहरा पहले जैसा हो जाता है। नंबर इक्कीस, अगर आपको कमज़ोरी महसूस होने लगे तो काजू का सेवन करने से कमज़ोरी दूर हो जाती है। नंबर बाईस, अगर आप मसूर की दाल का सेवन करते हैं तो आपको खून की कमी नहीं होती, साथ ही ये कमज़ोरी को भी दूर करता है। नंबर तेईस, रोटी के टुकड़े को बत्तीस बार चबाएँ। सुबह के समय साठ परसेंट खाना खाएँ, दोपहर को तीस परसेंट खाएँ और रात को दस परसेंट ही खाना खाएँ। नंबर चौबीस, जो औरतें खड़ी होकर झाड़ू लगाती हैं उन्हें बुढ़ापा जल्दी आता है। हमेशा बैठकर झाड़ू पोछा लगाना चाहिए, इससे घुटनों और रीढ़ की हड्डी स्वस्थ रहती है। नंबर पच्चीस, अगर आपके बाल कमज़ोर हैं तो दूध से बालों की जड़ों में मसाज करनी चाहिए। नंबर छब्बीस, अगर आपको गैस की दिक्कत है तो आप पैदल चलें, इससे गैस की परेशानी दूर हो जाएगी। नंबर सत्ताईस, अगर आपके चेहरे पर चमक नहीं है तो आप उबले हुए चावल को पीसकर एक दो बूंद नींबू के रस की डालें और इसको अपने चेहरे पर 10 मिनट के लिए लगाएँ। फिर थोड़ा सा पानी चेहरे पर लगाकर एक दो मिनट के लिए मालिश करें और फिर धो लें। इससे आपका चेहरा खिल उठेगा, झुर्रियाँ झाइयाँ सब गायब हो जाएँगी। नंबर अट्ठाईस, हर रोज़ गुलाब जल से चेहरा साफ करने से गाल गुलाबी होने लगते हैं और दाग धब्बे खत्म हो जाते हैं। नंबर उनतीस, कुछ भी पढ़ने से पहले थोड़ा सा शहद चाट लें, पढ़ा हुआ सब याद रहता है। नंबर तीस, भोजन करते समय बोलना नहीं चाहिए, भोजन हमेशा शांति से करना चाहिए, इससे भोजन का पूरा पोषण मिलता है। नंबर इकतीस, चोट लग जाने पर खून का बहाव रोकने के लिए फिटकरी को पानी में डुबोकर जख्म पर हल्के हाथों से रगड़ने से खून बंद हो जाता है। नंबर बत्तीस, पॉपकॉर्न डायबिटीज़ के मरीजों के लिए अच्छा विकल्प है। मार्केट में मिलने वाले चिप्स की बजाय आप इन्हें घर पर बनाकर खा सकते हैं। इसमें फाइबर की अच्छी मात्रा होती है, ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल करता है। इसे खाने से भूख कम लगती है और पेट भरा रहता है। नंबर तैंतीस, दिल को सेहतमंद बनाए रखने के लिए खट्टे फलों का जूस पीना चाहिए, क्योंकि खट्टे फल दिल के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। खट्टे फलों के जूस के लिए अंगूर का जूस पी सकते हैं, क्योंकि अंगूर में ऐसे कई गुण हैं जो इन्फ्लेमेशन को कम करने में मदद करते हैं। साथ ही ये दिल से जुड़ी समस्याओं को दूर करता है। नंबर चौंतीस, छोटे बच्चों को कभी तकिया लगाकर नहीं सुलाना चाहिए, इससे उनके सांस की नली बंद होने और मुड़ने का खतरा बना रहता है। नंबर पैंतीस, अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो नींबू, बंद गोभी और खीरे का सेवन करें। नंबर छत्तीस, अगर आपके दिमाग की टेंशन ज़्यादा रहती है तो पानी ज़्यादा पिया करें, टेंशन दूर रहती है। नंबर सैंतीस, रोज़ाना चार से पाँच मुनक्के के दाने चबाकर खाने से कब्ज़ की शिकायत दूर हो जाती है। नंबर अड़तीस, पनीर खाने से दिमाग तेज़ होता है। पनीर में विटामिन बी होता है जो हमारी मेमोरी को तेज़ करता है। नंबर उनतालीस, हर रात को दूध पीने से कैल्शियम की कमी नहीं होती है और नींद भी गहरी आती है। नंबर चालीस, बासी रोटी पर शहद लगाकर खाने से दिल मजबूत होता है और ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है।
नंबर इकतालीस, यदि आपको कब्ज़ की समस्या रहती है और पेट अच्छे से साफ नहीं होता तो रोज़ाना शाम को पपीता खाएं। ध्यान रहे, गर्भवती महिलाओं को पपीते का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर बयालीस, छुआरा खाने से पाचन तंत्र मजबूत होता है। अगर छुआरे को दूध में उबालकर खाया जाए तो इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत होता है। नंबर तैंतालीस, जो महिलाएं कम पानी पीती हैं उनके दिमाग की नसों में खून के थक्के बनने लगते हैं, जिससे दिमाग पर दबाव पड़ता है और बेहोशी की समस्या होने लगती है। नंबर चवालीस, जो औरतें पैरों में चांदी की पायल पहनती हैं उनके पैरों में दर्द की दिक्कत खत्म हो जाती है और हड्डियां मजबूत हो जाती हैं। नंबर पैंतालीस, खाने के बाद गैस की दिक्कत हो तो नींबू के अचार का टुकड़ा खाएं, इससे गैस की दिक्कत दूर हो जाती है। नंबर छियालीस, बने हुए चने खाने से दिमाग ताकतवर बनता है और याददाश्त भी तेज़ होती है। नंबर सैंतालीस, अनार के जूस में सेंधा नमक और काली मिर्च पाउडर मिलाकर पीने से शरीर में आयरन की कमी दूर होने लगती है। रेशमी कपड़े धोते समय पानी में थोड़ा सा नींबू डाल दें, इससे रंग पक्का रहेगा और कपड़े भी मुलायम बने रहेंगे। जिन लोगों को कान में दर्द की शिकायत हो उन्हें लहसुन का तेल डालना चाहिए, तुरंत आराम आ जाएगा। जो लोग बाएं करवट लेकर सोते हैं उन्हें दिल की बीमारी होने का खतरा बना रहता है। आशा करती हूँ दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही यूज़फुल tips देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें और ऑल पर सेट कर दें, जिससे जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ आपको उस वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।